हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। अब जो ये आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, ये क्वेश्चन कुछ इस तरह का है। ये पेपर में आया था आपके पास 2017-2018 में, क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट बन के बीएससी पार्ट टू के अंदर, पेपर थ्री के अंदर। तो ये क्वेश्चन कुछ इस तरह का था कि पीडीएफ गिवन था वन ओवर बीटा एक्सपोनेंशियल की पावर माइनस एक्स ओवर बीटा और limit x greater than equals to zero है, और वो कहता है कि फाइंड ई ऑफ एक्स की पावर के, ये मालूम करना है। सेकंड पार्ट में कहता है कि मीन मालूम करें। तो देखें, इसका पहले फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं और उससे पहले ये देखते हैं कि देखिए ये डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो एक्सपोनेंशियल है, लेकिन इसको हम नेगेटिव exponential Distribution कहते हैं। क्यों? क्योंकि exponential Distribution जो आपके पास होती थी वो होती थी f of x is equals to alpha exponential की पावर माइनस अल्फा एक्स और x greater than equals to zero, ये होती थी। लेकिन अगर ये अल्फा जो है वो किसके बराबर है, वन ओवर बीटा के बराबर है, तो यहाँ पर भी अपॉन में चला जाएगा, एक्स ओवर बीटा बन जाएगा। तो इसको हम कहते हैं नेगेटिव exponential Distribution. देखें ई ऑफ एक्स निकालना है, तो अब आप लोगों को मालूम है कि ई ऑफ एक्स किस तरीके से निकाला जाता है। ई ऑफ एक्स इसको मालूम करने के लिए आपने क्या करना होता है कि हम इसका सॉल्यूशन करते हैं कि ई ऑफ एक्स की पावर के, आप इसको इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट क्या है ज़ीरो टू इन्फिनिटी, ये एक्स की पावर के है तो इधर एक्स की पावर के रख देंगे और इस पूरे फंक्शन को उठा के यहाँ रख देंगे वन ओवर बीटा एक्सपोनेंशियल की power minus x over beta और डी एक्स। अब आपको एक बात पता है कि जब हम किसी भी चीज़ को एक्सपोनेंशियल के ऊपर जो भी फंक्शन होता है उसे हम लेट कर लेते हैं, और जिस चीज़ को हम लेट करते हैं उसे हमें जो है वो डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। तो देखिए अगर हम मैं इसको लेट कर लेता हूँ कि let is equals to z is equals to x over beta के बराबर लेट कर लिया, तो इसका मतलब है अब मुझे इसे डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा d z upon d x, तो ये वन ओवर बीटा बन जाएगा। यहाँ से देखें मैं अगर इस जगह पर z रख दूंगा तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, इस dx की भी वैल्यू निकालनी पड़ेगी। dx को उधर भेज दीजिए और इसको इधर भेज दीजिए। देखें यहाँ से आप क्या करें, x की वैल्यू निकाल लें, x इसके बराबर हो गया z ऑफ बीटा के बराबर हो गया। और यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो आपके पास dx किसके बराबर हो जाएगा, dx बराबर हो जाएगा dz ऑफ बीटा के बराबर हो जाएगा। तो अब इन वैल्यूज़ को उठा के इधर रख दीजिए। और एक बात याद रखिएगा, हम पिछली वीडियोस में भी आपको बता चुके हैं कि लिमिट जब ज़ीरो टू इन्फिनिटी होती है तो लिमिट रिमेन सेम रहती है, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये एक आसानी हो जाती है। तो अब इन वैल्यूज़ के अंदर इसे पुट कर दीजिए, ई ऑफ एक्स की पावर के और ज़ीरो टू इन्फिनिटी, और अब आपने क्या किया है, एक्स की जगह आप क्या लिख देंगे, एक्स की जगह आप लिख देंगे जेड बीटा और इसकी होल पावर क्या है, के लिख दीजिए। ये वन ओवर बीटा है, यहाँ ये वन ओवर बीटा इसकी जगह पर आ गया, एक्सपोनेंशियल की पावर माइनस जेड आ गया इसकी जगह, x over beta, x over beta आपने लेट किया था और ये माइनस अपनी जगह मौजूद रहा। और dx की जगह क्या लिख देंगे, dx की जगह लिख देंगे dz ऑफ बीटा। तो देखिए ये बीटा वन ओवर बीटा इस बीटा से कैंसिल हो गया।
अब आप इस, ये जो बीटा की पावर के है, अगर मैं इसे अलग अलग कर दूं तो अलग लिख सकता हूं। देखें बीटा की पावर के को मैंने अलग लिख दिया, ज़ीरो टू इन्फिनिटी है और z की पावर के हो गया और एक्सपोनेंशियल की पावर माइनस जेड और डी जेड। अब आपने बीटा गैमा इंटीग्रल पढ़ा हुआ है, तो ये गैमा इंटीग्रल होता है कि अगर यहाँ पर एक्सपोनेंशियल के ऊपर कोई वेरिएबल मौजूद है और माइनस के साथ मौजूद है, तो वही वेरिएबल अगर यहाँ मौजूद है लेकिन उसके साथ माइनस की फॉर्म में वन जुड़ा हुआ होना चाहिए। तो ये बनाने के लिए हम क्या करें, अगर मैं इधर प्लस वन और माइनस वन बढ़ा दूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो देखिए अब मैं इसके साथ क्या करने जा रहा हूँ कि बीटा की पावर के है, ज़ीरो टू इन्फिनिटी है और जेड, अगर मैं इधर के के साथ प्लस वन कर दूं और माइनस वन कर दूं कोई फ़र्क पड़ता है क्या? ब्रैकेट खुलेगा दोबारा, ये minus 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 one plus one से कैंसिल हो जाएगा और एक्सपोनेंशियल की power minus z d z आ गया। अब आपके पास ये क्या फंक्शन बन गया कि बस ये समझ लीजिए कि ये जो फंक्शन है पिछली वीडियोस में भी हम आपको बता चुके हैं कि जब ज़ीरो टू इन्फिनिटी लिमिट हो, एक्सपोनेंशियल के ऊपर जो वेरिएबल होता है माइनस के साथ, वही वेरिएबल के ऊपर माइनस वन के साथ कोई पावर मौजूद हो, तो बस ये जो माइनस वन से आगे वाला हिस्सा होता है इसे हम गैमा की फॉर्म में लिख देते हैं। तो अब हम यहाँ लिखेंगे क्या, बीटा की पावर के हो गया और इसको हम क्या लिख देंगे, गैमा के प्लस वन। अच्छा, ये भी हम आपको बता चुके हैं कि गैमा हमेशा जो है वो किस फॉर्म में खुलता है, एक कम होकर फैक्टोरियल के फॉर्म में खुलता है। अगर जैसे मैंने फैक्टोरियल गैमा टू लिखा तो वो वन फैक्टोरियल बनेगा, गैमा थ्री लिखा तो वो टू फैक्टोरियल बनेगा, गैमा के प्लस वन लिखा तो ये आपके पास के फैक्टोरियल बनेगा। तो बस इसकी ये जो गैमा के प्लस वन है इसको अगर फैक्टोरियल के फॉर्म में लिखूँ तो ये बन जाएगा बीटा की पावर के हो गया और के फैक्टोरियल। तो ये आपके पास ई ऑफ एक्स की पावर के बन गया। अब उसमें ही सेकंड पार्ट में उसने पूछा था कि मीन क्या चीज़ है, तो आपको पता है कि ई ऑफ एक्स मीन के बराबर होता है। आप जानते हैं कि मीन किसके बराबर होता है, ई ऑफ एक्स मीन के बराबर होता है। यानी अगर इसकी पावर वन हो जाए तो वो किसके बराबर होता है, मीन के बराबर होता है। भाई अगर इधर के की के की वैल्यू जो है वो वन हो जाए तो ये आपके पास मीन बन जाएगा। देखें अगर मैं इसकी जगह के वन के बराबर ले लेता हूँ, तो अगर मैं के वन के बराबर लेता हूँ तो यहाँ पर देखें ई ऑफ एक्स बन जाएगा, ई ऑफ एक्स की पावर वन, यानी ये तो मीन बन गया। तो बस इसकी जगह भी आप वन रख दीजिए, वन रख दिया आपने, और के फैक्टोरियल यानी वन फैक्टोरियल बीटा। तो याद रखिएगा इसका मीन किसके बराबर आया आपके पास, बीटा के बराबर। इंशाल्लाह बाकी के पार्ट आप लोग खुद करेंगे, या अगर आपकी समझ में आ गया होगा नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ आएंगे। अल्लाह हाफिज़।